नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है competition Community का ये खास initiative fast track revision course में। टारगेट है हमारा CGPSC 2019 और 20 का प्रारंभिक परीक्षा, जिसके मद्देनजर हम लोग CGPSC के कंप्लीट सिलेबस को रिवाइज कर रहे हैं और आप लोग मेरे साथ रिवाइज कर रहे हो छत्तीसगढ़ का करंट अफेयर। और एक बार फिर से जो नए बच्चे हैं उनको शेड्यूल बता देता हूँ फटाफट। FTR का हमारा ये फेस वन चल रहा है, सुबह पाँच आठ बजे आप लोग निखत मैम के साथ में पॉलिटी के क्वेश्चंस रिवाइज कर रहे हो, शाम को पाँच बजे मेरे साथ छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर, और इसके अलावा रात को आठ बजे आप लोग वहां पर छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन रिवाइज कर रहे हो सत्येंद्र सर और खुशबू मैम के साथ में। फेज वन हमारा इस सैटरडे को खत्म हो जाएगा, उसके बाद मंडे से हमारा फेज टू शुरू होगा, जिसमें हम लोग नेशनल करंट अफेयर रिवाइज करेंगे, इंटरनेशनल करंट अफेयर रिवाइज करेंगे, इंडियन ज्योग्राफी और आपका इकोनॉमिक्स वाला पार्ट भी आएगा, और बाकी सब्जेक्ट्स को भी हम लोग फेज टू में वहां पर रिवाइज करेंगे। FTR हमारा चलेगा इकतीस जनवरी 2020 तक। एक बात और, आप लोगों का जो रिस्पॉन्स और आप लोगों का जो सपोर्ट देखने को मिला है ना, उसको लेकर हम लोग हम लोगों का जो मतलब जो मोटिवेशन लेवल है वो आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हो कितना हाई हो चुका है। मैं ऐसा क्यों बात कर रहा हूँ इसको समझिएगा। FTR टेस्ट जो कि आपका दो फरवरी 2020 को होने वाला है, इसका रजिस्ट्रेशन आपका एक जनवरी से ही शुरू हुआ है। कल मैंने आपको छत्तीसगढ़ साप्ताहिक करंट अफेयर वाले वीडियो में बताया था ना कि अभी तक मतलब कि 10 से 12 घंटे में 500 से ज़्यादा रजिस्ट्रेशन हो चुके थे, और अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो लगभग साढ़े ग्यारह के बजे के आसपास रजिस्ट्रेशन का जो नंबर है वो लगभग तेरह सौ उनचालीस के आसपास में पहुंच चुका है। तेरह सौ उनचालीस टोटल रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। तो आप लोगों का ये सपोर्ट, यानी कि हम और आप जो मिलकर मेहनत कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं हमारे मोटिवेशन लेवल को बढ़ाता है। और जी किस और अगर काम करते वक्त किसी भी तरह का फ्रस्ट्रेशन या थकावट आता है ना, तो इस तरह का मोटिवेशन ना उस चीज़ को दूर कर देता है। तो हमारा और आपका जो रिलेशन है इसी तरह से है, आप हमें सपोर्ट कीजिए, हम आपको सपोर्ट करेंगे, इस तरह से हम लोग चलते जाएंगे। और जो लोग भी अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हो वो रजिस्ट्रेशन कर लो। इस टेस्ट के बहुत सारे फ़ायदे हैं, मैं बहुत भी पहले पहले भी बता चुका हूं कि इसमें किसी तरह से आपसे कोई फीस नहीं लिया जा रहा है। आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा, वहां पर जाइए, इस टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। दो फरवरी 2020 को एक राज्य स्तरीय टेस्ट होगा और फाइनल पेपर से पहले आप अपने आप को यहाँ पर बेहतर तरीके से परख सकते हो। मान लो कि अगर दस हज़ार लोग भी एग्जाम दे दिए और उस दस हज़ार लोगों के बीच में से अगर आपको रैंकिंग मिलता है और आप बेहतर करते हो तो आपका मोटिवेशन लेवल बहुत अच्छा होगा और एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। ऑनलाइन भी सुविधा दिया गया है, जो बच्चे यहाँ नहीं आ सकते ऑफलाइन रायपुर या दुर्ग में, वो ऑनलाइन इस एग्ज़ाम को दे सकते हो। तो रजिस्ट्रेशन एक बार ज़रूर करवा लो और इस, इस टेस्ट को जितने लोगों तक शेयर करोगे फ़ायदा आपको उतने ज़्यादा उतना ही ज़्यादा होगा, क्योंकि जितने ज़्यादा लोगों के बीच में आप इस टेस्ट को दोगे अपने आप को परखने को उतना बेहतर मिलेगा। क्वेश्चंस वहीं से आएंगे जो हम लोग FTR सीरीज में जितने भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाएंगे उसमें से बेस्ट हंड्रेड क्वेश्चंस को हम लोग अलग करेंगे और वो आपके FTR में टेस्ट में आने वाला है। तो रजिस्ट्रेशन जरूर कर लीजिएगा, 25 जनवरी 2020 तक आपका लास्ट डेट है। आप लोग एक बार रजिस्ट्रेशन इस टेस्ट से जरूर करवा लेना, बिल्कुल फ्री है, इस बात को आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है। एक बात और है यहाँ पर, जैसे कि आप लोगों को पता है कि अगर आप घर बैठे CGPSC की तैयारी करना चाहते हैं तो competition Community आप लोगों के लिए एक खास इनिशिएटिव Mobile कोर्स लेकर आया है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019 तक अगर आप इस Mobile कोर्स का रजिस्ट्रेशन कर लिए हों या परचेस कर लिए हों तो वहाँ पर आप लोगों को एक विशेष छूट दिया जा रहा था। 4200 की जगह आपसे मात्र 3600 रुपीज़ लिया जा रहा था, लेकिन अब वो ऑफर समाप्त हो चुका है, यानी कि Mobile कोर्स अब आपको 4200 रुपीज़ में ही हमारे वेबसाइट से परचेस करना होगा। लेकिन, लेकिन यहाँ पर आप लोगों के लिए एक और सुविधा दिया गया है। इस तरह से एक कूपन Mobile कोर्स से संबंधित लॉन्च किया गया था। ये कूपन आप लोगों के नज़दीकी बुक स्टोर्स, बुक स्टोर्स पे मिल जाएगा। वेबसाइट पे अब आपको 4200 रुपीज़ पे करना होगा, लेकिन आप अगर इस कूपन के माध्यम से Mobile कोर्स लेते हैं तो अभी भी आपको 3600 रुपीज़ ही पे करना होगा। तो इस कूपन के माध्यम से आपको यहाँ पर एक छूट मिल जा रहा है, बयालीस सौ की जगह छत्तीस सौ रुपये ही मात्र पे करना होगा। ये कूपन आपके नज़दीकी बुक स्टोर्स पे अवेलेबल है। अगर नज़दीकी बुक स्टोर्स पे आपको ये कूपन नहीं मिलता है तो वहाँ पर बुक स्टोर्स वाले को बोलिए कि आपको कूपन अवेलेबल करवाए, ठीक है। तो Mobile कोर्स अगर खरीदना चाहते हो तो उस कूपन के माध्यम से खरीद सकते हो, यहाँ पर आपको एक विशेष छूट मिल जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। चलिए, तो आज हम लोग छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर्स के सीरीज में, इस रिवीजन सीरीज में फिर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करते हैं। पहला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, स्वच्छ रेलवे रैंकिंग 2019 में एसीसीआर यानी कि south eastern central railway zone Bilaspur को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ऑप्शन है पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। कुछ समय पहले ही आ, भारतीय रेलवे की तरफ से स्वच्छता को लेकर एक सर्वेक्षण करवाया गया था। उसमें देश के जितने भी रेलवे जोन हैं उनकी भी रैंकिंग निकाली गई थी और जो हमारे देश में जितने भी महत्वपूर्ण रेलवे स्टेशन हैं उनका भी रैंकिंग किया गया था। तो उस आधार पे रेलवे जोन में जो आपका जो बिलासपुर का रेलवे जोन है, south eastern central railway zone, इसको पूरे देश भर में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सबसे पहले जवाब तो हो जाएगा बी। और अगर हम बात करें कि पूरे रेलवे जोन में सबसे पहले स्थान पे कौन सा था, तो वो पहला स्थान आपका था, वो पहला स्थान आपका था जयपुर रेलवे जोन का। और इसके अलावा अगर इस, इसके अलावा इस क्वेश्चन में कुछ बातों और ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग सिर्फ और सिर्फ बिलासपुर जोन की बात न करके बिलासपुर रेलवे स्टेशन की बात करें, आ, इस सर्वे में बिलासपुर रेलवे स्टेशन को एक सौ उनचालीसवें स्थान पर रखा गया है और देश भर में लगभग साढ़े सात सौ के आसपास रेलवे स्टेशन को इसमें रैंकिंग में शामिल किया गया था। तो याद रखिएगा, बिलासपुर रेलवे जोन जो है पूरे देश भर में जोन कैटेगरी में सेकंड नंबर पर और रेलवे स्टेशन के कैटेगरी में एक सौ उनचालीसवें नंबर पर रखा गया है, ठीक है। और रेलवे जोन की अगर हम बात करें 2018 की, तो 2018 में था बिलासपुर चौथे पायदान पर, ठीक। इतनी बातों को बस ध्यान रखिएगा, अगर क्वेश्चंस आपसे बनते हैं तो यहीं से बनेंगे।
चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। स्वच्छ अस्पताल योजना, इसे हम लोग कायाकल्प योजना के भी नाम से जानते हैं। इस योजना के तहत वर्ष 2019 में छत्तीसगढ़ के किस जिला अस्पताल को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? ये आपका एक स्टेट लेवल रैंकिंग है और यह रैंकिंग हेल्थ सेक्टर से संबंधित कौन सी योजना के तहत में दिया गया है, उस बात को याद रखिएगा, स्वच्छ अस्पताल कायाकल्प योजना। तो चलिए कौन सा जो जिला अस्पताल है वो प्रथम स्थान पर रहा, आंसर बताइएगा। ऑप्शन ए है Korba, option B Raipur, option C आपका है जसपुर या फिर ऑप्शन डी दुर्ग। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए कोरबा। ठीक है, स्वच्छ अस्पताल यानी कि कायाकल्प योजना के तहत वर्ष 2019 में कोरबा जिला अस्पताल को पूरे छत्तीसगढ़ जिला अस्पताल में से जितने भी हैं वो प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। और कोरबा के अलावा जो अगर हम बाकी रैंकिंग की बात करें तो इसमें आपको बाकी रैंकिंग में है सेकंड पे बलौदा बाजार आ जाता है, उसके बाद बीजापुर, जसपुर और उसके बाद कांकेर का नाम आता है। लेकिन प्रथम स्थान जिला अस्पताल के कैटेगरी में आपको मिला है इस योजना के तहत में, ध्यान रखिएगा कोरबा को। और इस योजना के तहत में अगर प्रथम रैंकिंग कोरबा को मिला है तो इसके साथ में कोरबा को 50 लाख रुपए भी प्रदान किया गया है कोरबा जिला अस्पताल को। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सरल सूचकांक में छत्तीसगढ़ को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? सरल सूचकांक सेंट्रल गवर्नमेंट का एक इंडेक्स है, इस इंडेक्स के बारे में हम आगे जानेंगे, लेकिन सबसे पहले ऑप्शन देख लेते हैं। दूसरा, दसवां, सोलहवां या फिर बीसवां। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि सरल सूचकांक क्या है। इस सरल सूचकांक को जारी किया गया है केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा रूफटॉप सोलर प्रोजेक्ट के तहत में कौन से राज्य में सोलर एनर्जी सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस किया जा रहा है और कौन से राज्य ने सबसे बेहतर प्रयोग किया है रूफटॉप सोलर प्रोजेक्ट को लेकर, उसी को लेकर इस इंडेक्स को जारी किया गया है। और यह सरल इंडेक्स जो है पहली बार रिलीज किया गया है किस मंत्रालय की तरफ से? ऊर्जा मंत्रालय की तरफ से। तो इसमें जो छत्तीसगढ़ को स्थान प्राप्त हुआ है इस इंडेक्स के अनुसार सरल इंडेक्स में, वो इंडेक्स आपको प्राप्त हुआ है सोलहवां। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जो होगा वो सी होगा। अगर हम लोग टॉप स्टेट्स की बात करें, यानी कि इस रैंकिंग में पहले स्थान पे कौन है, इस रैंकिंग में पहले स्थान पे आ जाता है कर्नाटक, इसके बाद आ जाता है तेलंगाना, उसके बाद आ जाता है गुजरात और उसके बाद नंबर आता है आंध्र प्रदेश का। तो टॉप स्टेट्स के भी याद रखिएगा, सरल इंडेक्स किस क्षेत्र से संबंधित है इसको भी याद रखिएगा, कौन से मंत्रालय की तरफ से जारी किया जाता है इस बात को भी आपको यहाँ पर क्लियर होने चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। जितने क्वेश्चंस करवा रहा हूँ मैं बार बार बोल रहा हूँ, बहुत सेलेक्टेड क्वेश्चंस है। एक बात और कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग भी ना घर बैठे बहुत आसानी से CGPSC की तैयारी करना चाहते हो ना, तो आप हमारे मोबाइल कोर्स से जरूर जुड़ सकते हो। ठीक है, अगर बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं ना जो बड़े शहरों में कोचिंग नहीं कर पाते, बहुत सारी उनके साथ में प्रॉब्लम्स होते हैं, चाहे जॉब कर रहे हो तो भी कोचिंग नहीं कर पाते, तो ऐसे बच्चों के लिए मोबाइल कोर्स वरदान साबित हो सकता है। आप लोग घर बैठे आसानी से कर सकते हो। आप हमारे वेबसाइट पर विजिट कर लो, वहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको मोबाइल कोर्स से रिलेटेड मिल जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद जितने भी ड्रीम्स होते हैं ना, उस ड्रीम्स को कभी दबा कर मत रखा करो। उस ड्रीम्स को पूरा करने के लिए आपकी तरफ से जितना एफर्ट लगा सकते हो ना एफर्ट लगाना चाहिए, उस एफर्ट से पीछे नहीं हटना चाहिए। मेहनत तो करो, मेहनत का रिजल्ट वो बाद में देखा जाएगा, लेकिन आप लोग पहले आगे तो बढ़ो, ठीक है। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय संसद में उपलब्ध कराए गए आंकड़ों के अनुसार ठोस अवशिष्ट प्रबंधन के मामले में छत्तीसगढ़ को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के मामले में छत्तीसगढ़ को पूरे देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ये हाल ही में भारतीय संसद में एक आंकड़ा प्रस्तुत किया गया था, उसके अनुसार ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। ऑप्शन है आपके सामने पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए, पहला। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के मामले में इस रिपोर्ट के अनुसार, इस आंकड़ों के अनुसार पूरे देश में छत्तीसगढ़ पहले स्थान पे है। और अगर हम दूसरे स्थान की बात करें तो दूसरे स्थान पे आपका आ जाता है तेलंगाना। छत्तीसगढ़ में तकरीबन जो है छः लाख एक हज़ार आठ सौ पचासी मीट्रिक टन कचरा उत्पन्न होता है और इसमें से जो 85% कचरा है उसको प्रॉपर तरीके से मैनेज कर लिया जाता है, ठीक है। तो वहीं अगर हम तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना में लगभग हर साल ढाई लाख के आसपास कचरा निकलता है और उसका 73% कचरे का निपटान कर लिया जाता है, यानी कि प्रॉपर उसको मैनेज कर लिया जाता है। तो परसेंटेज याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ में जितना भी सॉलिड वेस्ट जो निकलता है उसका 85% छत्तीसगढ़ मैनेज कर लेता है और इस हिसाब से छत्तीसगढ़ पूरे देश में पहले स्थान पे है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, बन सकता है आपसे यहाँ से प्रश्न, तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब जो होगा वो आपका पहला होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, हाल ही में एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी पर जारी अंतर्राष्ट्रीय सर्वे रिपोर्ट 2019 के अनुसार रायपुर स्थित स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट को देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है यहाँ से, इस बात को ध्यान रखिएगा। ऑप्शन है आपके सामने पहला, दूसरा, चौथा या फिर पांचवा। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी, पांचवा। देखिए, जब वीकली current affairs वाला जब मैं करवाता था तो जब ये टॉपिक आया था तो बहुत कंफ्यूजन हुआ था पांचवा और छठवां रैंकिंग को लेकर, लेकिन बाद में इसको क्लियर किया गया था। पांचवा जो है इसका सही जवाब है, ध्यान रखिएगा। और अगर हम लोग बात करें तो यह इंडेक्स जो है आपके मई 2019 में जारी किया गया था, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा परिषद जो है देश के हवाई अड्डों की गुणवत्ता सर्वेक्षण पर रैंकिंग जारी किया था। इस रैंकिंग के अनुसार जो रायपुर में है आपका विवेकानंद विमानतल, उसको देश में पांचवा स्थान मिला था। वहीं वर्ल्ड रैंकिंग में इस गुणवत्ता के मामले में जो है रायपुर एयरपोर्ट को 55 रैंकिंग मिला था, यानी कि पचपनवा रैंकिंग, ये पूरा ग्लोबल। और फिफ्थ जो है आपका नेशनल लेवल पे। तो ये दोनों रैंकिंग को आप लोग यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांख्यिकी एवं कार्यक्रम मंत्रालय द्वारा वित्त वर्ष 2018-19 के लिए जारी प्रदेश विकास दर में छत्तीसगढ़ का विकास दर कितना प्रतिशत है? ठीक है, आपका तो बताइए छत्तीसगढ़ का जो विकास दर है वो कितना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैंने वीकली करंट अफेयर वाले में इस टॉपिक को करवा रखा है अच्छे से। ऑप्शन है आपके सामने 8.68%, 7.34%, 5.91% या फिर 6.08%। इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो होगा आपका 6.08%। सांख्यिकी एवं कार्यक्रम मंत्रालय ने वित्त वर्ष 2018-19 के लिए विकास दर के आंकड़े संबंधित प्रदेश सरकारों के आर्थिक और सांख्यिकी निदेशालय से जितने भी आंकड़े जुटे उसके हिसाब से इस रैंकिंग को रिलीज किया है, जिसके अनुसार छत्तीसगढ़ का जो विकास दर है वो 6.08% है। और अगर हम टॉप स्टेट की बात करें कि सबसे ज़्यादा विकास कौन से राज्य में हुआ है या उसका जीडीपी किस तरह से ग्रोथ कर रहा है, तो वो आपका आ जाता है पश्चिम बंगाल, जिसका जो विकास दर है बारह दशमलव पाँच आठ फीसदी रहा। छत्तीसगढ़ का याद रखिएगा सिक्स दशमलव जीरो एट परसेंट ये छत्तीसगढ़ का रैंकिंग कम से कम आप लोगों को इतना याद होना चाहिए। ठीक है, चीज़ों को जब रिवाइज कर रहे हैं तो उसको रिलेट करके किसी न किसी तरह से छत्तीसगढ़ के सिचुएशन हमें पता होना चाहिए, क्योंकि छत्तीसगढ़ का सिचुएशन ही अगर नहीं पता है तो फिर रिवीजन करने का कोई मतलब नहीं है। तो इसलिए खासकर छत्तीसगढ़ के आंकड़ों पर विशेष फोकस रखिएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में छत्तीसगढ़ पंचायत विभाग को पंचायतों में ई तकनीक विकसित करने के लिए पूरे देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ई तकनीक विकसित करने के लिए पूरे देश भर में छत्तीसगढ़ को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? पंचायतों से संबंधित एक क्वेश्चन है, तो बताइए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। ऑप्शन है पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। ठीक, चलिए तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी, यानी कि तीसरा स्थान है। छत्तीसगढ़ सरकार के पंचायत विभाग को केंद्र सरकार द्वारा पंचायतों में ई तकनीक विकसित करने के लिए पूरे देश भर में तीसरा स्थान प्रदान किया है और पंचायतों के सशक्तिकरण और विभागीय योजनाओं को लागू करने में सूचना और संचार तकनीक के प्रभावी उपयोग के लिए छत्तीसगढ़ प्रदेश को जो है यह स्थान प्राप्त किया गया है। तो याद रखिएगा, ई तकनीक के मामले में छत्तीसगढ़ की यहाँ पर आपको पंचायतों से संबंधित रैंकिंग याद रखना होगा, पहला रैंकिंग याद रखिएगा। ठीक, चलिए इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा अगला प्रश्न है, वनाधिकार के दावे और भूमि मान्यता देने में छत्तीसगढ़ को देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है?
ठीक है, इस क्वेश्चन का सही जवाब जो होगा आपका ऑप्शन बी होगा, दूसरा। पहले स्थान पे आ जाता है आपका उड़ीसा। वनाधिकार के दावे और भूमि मान्यता देने में छत्तीसगढ़ को उड़ीसा के बाद दूसरा स्थान आ जाता है देश में। और अगर हम लोग अगर हम लोग सिर्फ यहाँ पर भूमि मान्यता देने में अगर टॉप रैंक की बात करें तो टॉप रैंक पे आ जाता है महाराष्ट्र। और वनाधिकार और भूमि का मान्यता देने की शुरुआत कहाँ हुआ था? भाखरा से हुआ था। और इसकी शुरुआत कहाँ हुआ हुआ था? तो धमतरी के जबरा से हुआ था। सबसे पहले वहीं पर वनाधिकार के दावे दिए गए थे। इस बात को हमने कई बार डिस्कस किया है, तो याद रखिएगा, वनाधिकार के दावे और भूमि मान्यता देने में छत्तीसगढ़ को पूरे देश भर में अब दूसरे स्थान पे है उड़ीसा के बाद। ठीक, चलिए इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है। हाल ही में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक आत्महत्या के मामले में छत्तीसगढ़ देश में कौन से स्थान पे है? ठीक है, पहला, तीसरा, पांचवा या फिर सातवां। बताइए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। इसको हमने डिस्कस कर रखा है, अगर आप लोगों ने पढ़ा है तो बताइए। चलिए मैं बता देता हूँ, इस क्वेश्चन का जो आपका सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी, पांचवा। ठीक है, अगर हम लोग थोड़ा सा ये बात कर ले तो ये इस तरह का रिपोर्ट किसके तरफ से जारी किया गया है? नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की तरफ से जारी किया गया है। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा सुसाइड्स होते हैं। अगर पूरे देश का आंकड़ा निकाल लें तो उसका थर्टीन परसेंट जो सुसाइड्स के केस आए हैं वो महाराष्ट्र से आए हैं। उसके बाद पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु का नंबर आ जाता है eleven point eleven point five percent के साथ में। छत्तीसगढ़ जो है आपका 5.4 परसेंट के साथ में गुजरात के साथ ही पाँचवें क्रम पर है, यानी कि गुजरात भी पाँचवें क्रम पर है और आपका छत्तीसगढ़ भी पाँचवें क्रम पर है। एक आ, मैंने करवाया था नवजीवन अभियान को लेकर कि महासमुंद में सबसे ज़्यादा सुसाइड्स होते हैं, तो 2015 और 16 के आंकड़ों के हिसाब से महासमुंद में छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा सुसाइड्स होते हैं। तो वहाँ के प्रशासन की तरफ से नवजीवन नामक एक अभियान भी शुरू किया गया था ताकि लोगों को मोटिवेट किया जा सके, खासकर युवाओं को। ठीक है, चलिए इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए इसके बाद जो अगला प्रश्न है, हाल ही में किस विकास खंड के महिला को पादप जीनोम सेवियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है पाटन या फिर हरदी बाजार या फिर रतनपुर या फिर खैरागढ़। बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, इसको हमने आपको बहुत ध्यान रखने को भी बोला था जब इस टॉपिक को पढ़े थे। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जो होगा वो होगा ऑप्शन ए पाटन। ठीक है, इसका थोड़ा सा हम लोग एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर और कृषि विज्ञान केंद्र दुर्ग, इन दोनों के मार्गदर्शन में जो पाटन में है वो दुर्लभ परंपरागत किस्मों की, चाहे ग्रीन राइस ले लो चाहे आप ब्लैक राइस ले लो, इन दोनों धानों के संरक्षण और संवर्धन का कार्य करने के लिए पाटन विकास खंड के तर्रा यानी कि अचानकपुर के महिला कृषकों समूह ने आदर्श महिला आत्म समूह इस नाम से एक समूह चलता है, जहाँ पर जो है धान की जो दुर्लभ किस्में हैं उनका संरक्षण किया जाता है, उनका उत्पादन किया जाता है। इसीलिए पाटन के इस महिला समूह को जीनोम सेवियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो याद रखिएगा, जीनोम सेवियर पुरस्कार 2019 से छत्तीसगढ़ के किस विकासखंड को सम्मानित किया गया है या फिर किस विकासखंड के महिला समूहों को सम्मानित किया गया है, तो वो है आपका पाटन। और साथ में ही आप लोग यहाँ पर महिला समूह का भी नाम याद रखिएगा, इस महिला समूह का नाम है आदर्श महिला आत्म समूह। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में आज मैंने आप लोगों को 10 ही क्वेश्चन करवाया हूँ। जैसा कि मैंने आपको बोला था कि छत्तीसगढ़ को जितने भी नेशनल अवार्ड्स इस साल मिले हैं वो मैं आप लोगों को करवाऊंगा। आज के वीडियो में मैं वो करवाने वाला हूं, लेकिन पूरा डेटा तैयार नहीं हुआ था तो इसलिए आज कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा दिया हूं। हालांकि एक दो यहाँ पर मैंने नेशनल अवार्ड्स जो छत्तीसगढ़ को इस साल मिला वो करवा दिया हूँ। नेक्स्ट वाले वीडियो में हम लोग बहुत सारे छत्तीसगढ़ को जितने भी इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मिले हैं ना, चाहे वो छत्तीसगढ़ सरकार को मिला हो या फिर किसी पर्टिकुलर इंसान को मिला हो, संस्था को मिला हो, सारे हम लोग इंपॉर्टेंट अवार्ड्स कल के वीडियो में करेंगे, जो आपका एफटीआर वाला कल शाम को 5 बजे वीडियो मिलेगा उसमें। तो आज के इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन है। आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, वहाँ पर 50 क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेट को अटेम्प्ट करते रहिएगा अगर अभी तक नहीं टेलीग्राम से जुड़ा है तो। और एक बात और ध्यान रखिएगा, अगर अभी तक उस टेस्ट के लिए आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो आप लोग एक बार रजिस्ट्रेशन वहाँ पर ज़रूर करवा लें। और किसी भी तरह से कुछ डाउट आता है किसी भी प्रश्न को लेकर तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया करें। आज सुबह वाले पॉलिटी के क्वेश्चंस में एक थोड़ा सा मिस्टेक हुआ था, क्वेश्चन नंबर 11 में, वो एडिटिंग मिस्टेक था, आ, थोड़ा सा वहाँ पर क्वेश्चंस कुछ और पढ़ा गया और वहाँ पर फ्लैश कुछ और हो गया था, तो उस छोटी छोटी सी मिस्टेक हो जाती है, उसका ध्यान रखिएगा और हम लोग उस चीज़ को जो है करेक्शन करवाते चलेंगे। ठीक ठीक, तो आप लोग एफटीआर के माध्यम से तैयारी करते रहिए, रिवीजन करते रहिए और लास्ट में हम लोग रिवीजन करते रहिए। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।